नमस्कार स्टूडेंट्स, Trinity Maths Academy की ऑनलाइन क्लासेज में आपका वेलकम है। और अपना चल रहा है Differential Equation, और Differential Equation में अपना फर्स्ट टॉपिक चल रहा है first order first degree Differential Equation। और इसमें आज अपन करेंगे Homogeneous Differential Equation। तो मैंने आपको पहले बता रखा, थोड़ा सा फिर बता देता हूँ कि Homogeneous Differential Equation है। सबसे पहले तो फर्स्ट ऑर्डर फर्स्ट डिग्री में अपन देखते हैं कि क्या ये इक्वेशन होमोजीनियस है या नहीं है। होमोजीनियस को चेक करने के लिए अपन देखते हैं कि dy by d x equal to f one x y upon f two x y, क्या इन दोनों फंक्शंस की जो डिग्री है वो सेम है, इनके जो घात है क्या वो समान है। और ये यहाँ पे इसको बोलते हैं समघात अवकलन समीकरण। दूसरा यूं भी कर सकते हैं कि m d x plus n d y equal to zero, इस फॉर्म में अगर इक्वेशन है तो m और n इनकी डिग्री अगर सेम है तो इक्वेशन होगी Homogeneous Differential Equation। पहले तो अपन ये देख लेते हैं कि इक्वेशन होमोजीनियस है या नहीं है। अगर ये होमोजीनियस है तब अपन इसको सोल्व कैसे करते हैं। तो सोल्व करने के लिए अपन देखते हैं कि दो फॉर्म अपने पास हो सकती है, या तो dy by D x होगी या dx by dy होगी। अब dy by D x होगी तब अपन इसको लिखते हैं y equal to v x, ये एजम्पशंस लेंगे अपन, y equal to v x, और अगर इस फॉर्म में ले तो x equal to v y लेना है आपको। और y equal to v x जब आप लोगे तो यहाँ से dy by D x है उसकी वैल्यू बनेगी v plus x d v by d x, और इसकी वैल्यू क्या बनेगी, इसमें dx by d y v plus y d v by d y होगा, ये पार्ट बनेगा। अब अपन क्वेश्चंस देखते हैं। कुछ क्वेश्चंस अपन ने पहले वाली क्लास में सोल्व किए थे, आज अपन कुछ और क्वेश्चंस देखते हैं। देखिए ये है क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ।
Homogeneous differential equation का इलेवेंथ क्वेश्चन है x square d y plus y into x plus y d x equal to zero. देखो इसको मैं d y by d x की फॉर्म में लिखूं तो ये वाली टर्म उठा के जब अपन उधर ले जाएंगे तो क्या रहेगा, minus y x plus y, ये तो रह गया। डी एक्स में इसके अपॉन में लेके आ गया और एक्स स्क्वायर यहाँ आ जाएगा। अपन इस फर्स्ट इक्वेशन में देखते हैं कि इसकी डिग्री और इसकी डिग्री दोनों की सेम है, इसकी डिग्री भी टू है और इसकी डिग्री भी टू है, और Differential Equation है वो d y by d x के फॉर्म में अपन ने इसको लिखा है, तो यहाँ पे क्या लेंगे, y equal to v x, और जब y equal to v x लेते हैं तो dy by D x की वैल्यू क्या निकल के आएगी, v plus x d v by d x, और v plus x d v by d x को जब अपन इसमें पुट करेंगे तो ये क्या बनेगा, यहाँ से देखो v plus x d v by d x equal to minus का साइन, x की जगह वन रख दो, y की जगह v रख दो, तो ये क्या रह जाएगा, v one plus v upon में वन। अभी देखो मैं आपको इसको सोल्व करके बताऊं, अगर आपने we x रखा तो x plus v x upon x square, तो x into x sorry x और x कॉमन आएगा तो एक्स स्क्वायर बनेगा, वो एक्स स्क्वायर इसे कैंसिल होगा तो यही टर्म आएगी। तो जब dx by D Y की फॉर्म हो और y equal to v x ले लो तो x की जगह वन रख दिया करो और y की जगह v रख दिया करो, ये बन गया। यहाँ पे देखिए ये है v plus x d v by d x equal to minus v minus v square, यही बना minus v minus v square. और ये जो v है इधर, इस v को उठा के जब मैं उधर ले जाऊंगा तो ये भी क्या बनेगा, माइनस v बनेगा, और इधर से ये प्लस का v है वो हट जाएगा। अब देखो v और v टू v हो गया, तो मैं इसको ऐसे लिखूं x d v by d x minus sign common ले लूँ तो two v plus v square हो गया। क्या बन गया, two v plus v square. देखो इसको अपन इसके अपॉन में ला सकते हैं अब अपन, तो क्या लिखेंगे, d v upon Two v plus v square और इधर मैं लिख लूँ डी एक्स बाई एक्स, दोनों वेरिएबल क्या हो गए, सेपरेट हो गए। देखो ये v और v माइनस का two v minus v square, minus को बाहर ले लिया तो यहाँ पे two v plus v square बन गया। अब देखो यहाँ पे d v by two v plus v square है, इसका सीधा सीधा समाकलन अपन नहीं कर पा रहे, तो अपन इसमें पार्शियल फ्रैक्शन आंशिक भिन्न मेथड यूज में लेते हैं। तो आंशिक भिन्न मेथड देख लीजिए, इसकी एक स्टेप और लिख देता हूँ मैं, इसको लिख सकते हैं dv, इन दोनों में से v को मैं बाहर निकालूँ तो ये टू प्लस we बनेगा और इधर बनेगा dx बाई एक्स। अब देखिए पार्शियल फ्रैक्शन लेंगे तो वन अपॉन we और टू प्लस we यही बना। जब भी अपने को पार्शियल फ्रैक्शन करना हो, आंशिक भिन्न करना हो, तो सबसे पहले ये देखते हैं कि ये ऊपर है, यहाँ पे डिग्री है वो नीचे वाले से कम होनी चाहिए, तो कम है यहाँ पे, नीचे तो v square plus two v है और ऊपर कितना है, ऊपर वन है। तो इसको अपन ऐसा लिख सकते हैं a by v plus b upon two plus v. ध्यान रखना यहाँ पे अगर स्क्वायर की टर्म हो तब यहाँ पे बी एक्स प्लस सी लिखेंगे, लेकिन अभी यहाँ पर क्या है, टू प्लस वी रेखीय गुणनखंड है। अब अपने को ए और बी की वैल्यू निकालनी है, तो ए की वैल्यू क्या होगी और बी की वैल्यू क्या होगी। तो देखो ए की वैल्यू निकालने के लिए ए के अपॉन में कौन है, v है, v को जीरो करो, v की वैल्यू जीरो आई, इसको छुपा लो, जहां पर भी v दिखे वहां जीरो रख दो, यहाँ जीरो रखोगे तो a की वैल्यू क्या आ जाएगी, वन बाई टू। जब आप b की वैल्यू निकालना चाहते हो तो टू प्लस we को जीरो करो, देन v इक्वल टू क्या आएगा, माइनस टू, इसको छुपा लो और इसकी जगह वैल्यू रख दो तो ये रह जाएगा माइनस वन बाई टू। अब अगर ये वैल्यू रख के आप सोल्व करना चाहते हो इसको, तो इसको सोल्व कर सकते हो, यही आंसर आपको मिलेगा। देखो यहाँ पे अगर वन बाई टू दोनों से ही बाहर आ गया तो क्या बनेगा यहाँ पे, देखो एलसीएम होगा v टू प्लस we, ये बनेगा टू प्लस वी और माइनस में v, v से v कैंसिल हो जाएगा, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, वापस यही आ जाएगा। ये करना नहीं है आपको, ये आपको समझाने के लिए बता दिया मैंने। अब देखिए ये वाली वैल्यूज यहाँ रखो तो इसमें वन बाई टू रखूँगा तो ये रह जाएगा वन बाई टू और integration one upon v d v, फिर माइनस का sign one by two one upon two plus v d v equal to minus d x by x, यही होगा। इसका इंटीग्रेशन करोगे then one by two log v minus one by two log two plus v equal to minus log x plus log c, ऐसा लिख सकते हैं। इस पूरी इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दो तो क्या रह जाएगा ये log v minus log two plus v equal to minus two log x plus two log c, ये रह जाएगा। Log m minus log n का फॉर्मूला अगर लगाएंगे तो क्या होगा, log v upon two plus v equal to log c square by x square. देखो यहाँ पे ये पावर टू है, ये पावर ऊपर चली, ये सॉरी टू लिखा हुआ है, ये इसके पावर में हो जाएगा, यहाँ पे टू है, ये भी पावर में चला जाएगा, तो ये वैल्यू आ जाएगी। लॉग जब हटेगा तो क्या आ जाएगा, v upon two plus v c square by x square, then v x square equal to c square two plus v. V की वैल्यू क्या थी, v की वैल्यू है y by x, y by x रख दो। क्यों रखेंगे, क्योंकि अपने पास जो क्वेश्चन था वो तो था x और y की फॉर्म में, और अपने को आंसर देना है एक्स वाई की फॉर्म में। V अपन ने एज्यूम किया था तो लास्ट में उसकी वैल्यू पुट करेंगे, तो क्या रह जाएगा y by x, x square c square two plus y by x. ये एक एक्स से एक एक्स कैंसिल हो गया, then x y equal to c square two plus y by x. ये इस Differential Equation का सॉल्यूशन हो जाएगा। तो ये था क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ। स्क्रीनशॉट ले लो आप इसका, ये ले लीजिए। पहले ये वाला पार्ट है, उसके बाद में ये किया अपन ने, फिर अपन ने ये किया। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ।
ट्वेल्थ क्वेश्चन है y d y by d x plus x equal to y minus x d y by d x. तो सबसे पहले तो ये देखो, इसको इधर लेके आ जाओ, जब इसको इधर लाएंगे तो y plus x क्या रह गया, d y by d x equal to y minus x. देखो ये y प्लस का है, ये x को इधर लेके जाएंगे तो ये बन जाएगा, ये इस साइड आएगा तो y और ये भी किसका हो जाएगा, प्लस का, तो dy by D x की वैल्यू क्या आ जाएगी, y minus x upon y plus x. ये अपनी इक्वेशन फर्स्ट हो जाएगी। अपन देखते हैं कि यहाँ पे जो dy by d x first order first degree differential equation है, इसका ऑर्डर वन है, डिग्री वन है, और यहाँ पे जब आर एच एस साइड में देखते हैं अपन तो दोनों ही फंक्शन की डिग्री सेम है, इसलिए ये इक्वेशन कैसी है, homogeneous इक्वेशन है, homogeneous differential equation, समघात अवकलन समीकरण है। तो इसमें क्या लेंगे, y equal to v x. जब y equal to v x लेंगे तो dy by D x की वैल्यू क्या बनेगी, पिछले क्वेश्चन की तरह सेम है, v plus x dv by d x equal to y की जगह v, x की जगह वन, v प्लस वन। इस v को उधर ले जाओ तो क्या रह गया, x dv by d x v minus one v plus one minus v. LCM ले लो इसका, क्या रह जाएगा, x dv by d x equal to LCM आएगा v प्लस वन, और ये क्या रह जाएगा, देखो v माइनस वन, तो ये तो रह गया v माइनस वन, ये माइनस v v से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस वी स्क्वायर, और ये वन से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस we हो जाएगा। इस v से ये v कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पे माइनस को कॉमन लेंगे तो one plus v square v plus one हो जाएगा, और इधर है x d v by d x. यहाँ पे v का ही फंक्शन बन गया तो इसको अपन इधर लेके आ जाएंगे तो क्या रह जाएगा, v plus one upon one plus v square d v minus d x by x, integration कर दिया।
दोनों साइड जब इंटीग्रेशन का साइन लगा दिया तो इसको ऐसे लिख सकते हैं v upon one plus v square d v plus अलग अलग डिवाइड कर दूंगा इसको, v square d v minus d x by x, ठीक है। अब यहाँ पे इसको t लेंगे तो ये dt बन रहा है, लेकिन इसमें टू भी चाहिए तो मैंने टू से ही मल्टीप्लाई कर लिया, टू से ही डिवाइड कर लिया। अब एक फॉर्मूला बता रखा आपको कि integration f dash x upon f x d x equal to log f x. तो इसका फॉर्मूला क्या रह जाएगा, one by two log one plus v square plus ये one upon one plus x square जो कि टेन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला होता है, तो ये tan inverse v equal to minus log x plus c. V की वैल्यू पुट कर दो, then one by two log one plus y square by x square plus tan inverse y by x equal to c minus log x. ये इसका सॉल्यूशन हो जाए। चाहे तो अपन टेन को, इसको log को एलिमिनेट कर सकते हैं, c की जगह कांस्टेंट c लिख, log c लिख सकते हैं और इन दोनों को मर्ज भी कर सकते हैं कि आप यहाँ तक कर दोगे, ये क्वेश्चन भी आपका सही है। देखते हैं अगला question, question number thirteen. Thirteen question जो आपको दे रखा है इसमें dy by d x plus x square plus three y square three x square plus y square equal to zero. इसकी डिग्री कितनी है, टू है, और इसकी डिग्री भी कितनी है, टू है, और दोनों की डिग्री टू है तो Differential Equation homogeneous है, और homogeneous है तो उसमें अपने पास जो फॉर्म है वो है dy by D x की, और dy by D x में तो अपन लेते हैं x y equal to v x. तो क्या लिखेंगे, let y equal to v x, और जब y equal to v x इसमें रखोगे तो क्या आएगा, v plus x d v by d x equal to minus x की जगह क्या रखना है, वन, y की जगह क्या रख दो, v, then one plus three v square three plus v square, three plus v square one plus three v square. इस v को उधर ले जाओ तो क्या रह जाएगा, X d v by d x minus one plus three v square three plus v square minus v, और इस माइनस को मैं बाहर लिख लेता हूँ और इसका एलसीएम लेता हूँ तो ये हो जाएगा थ्री प्लस वी स्क्वायर। अब देखो माइनस तो आ गया बाहर, क्या बनेगा one plus three v square plus, इसको देखो ये क्या बनेगा यहाँ पे, माइनस जो था वो तो बन गया प्लस, और ये थ्री वी और प्लस में क्या बनेगा वी क्यूब बनेगा। ठीक है, यहाँ से वेरिएबल सेपरेट होंगे तो अपने पास इक्वेशन आ जाएगी इधर x dv by d x equal to minus, ये देखो one plus v cube plus three v square plus three v, ये क्या बन रहा है, एक फॉर्मूला होता है a plus b whole cube, a cube plus b cube plus three a square b plus three a b square. आप इसमें ए की जगह तो वन रख दो और बी की जगह वी रख दो, क्या बनेगा यहाँ पे वन प्लस वी का whole cube equal to one plus v cube plus three v plus three v square, यही बना ना, और अपने पास भी यही है one plus three v square plus three v plus v cube. कहने का मतलब इसको अपन क्या लिख सकते हैं, one plus v whole cube upon three plus v square, यही लिख सकते हैं। ये फॉर्मूला आप अलग से लिख लेना भाई, ए प्लस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला है। नेक्स्ट पेज पे लेके जाता हूँ मैं आपको। अपनी इक्वेशन क्या थी यहाँ पे, x d v by d x equal to minus one plus v whole cube upon three plus v square, यही था। एक बार फिर से चेक कर लो, x d v by d x equal to minus v plus one whole cube upon three plus v square, ये का यही है। इस वाले फंक्शन को एल एच एस साइड में लेके आएंगे तो three plus v square v plus one whole cube d v minus d x by x, दोनों साइड इंटीग्रेशन का साइन लगाना। अब इसमें देखो ये डायरेक्ट इंटीग्रेट नहीं हो रहा, क्या लिखेंगे अपन इसको, Three upon v plus one whole cube d v plus integration v square v plus one whole cube d v minus d x by x. इसका इंटीग्रेशन तो हो जाएगा इजीली, बच गया ये वाला पार्ट। तो इसमें क्या करें, तो देखो ये जो we square है इसमें मैंने माइनस वन और प्लस वन कर लिया, माइनस वन प्लस वन किया तो ये जो we square minus one है इसको लिख सकते हैं v plus one v minus one लिख सकते हैं ना। तो क्या लिखेंगे, integration three upon v plus one whole cube d v plus, इसमें मैंने क्या किया, माइनस वन किया और प्लस वन किया, और माइनस वन प्लस वन किया तो ये वाली जो टर्म है इसको क्या लिख दिया, v plus one v minus one, और v plus one v minus one लिखेंगे। चलिए और एक स्टेप और एक्स्ट्रा लिख देता हूँ, v plus one v minus one, ये तो इसके लिए बन गया, ये plus one as it is है, ये plus one as it is रख देते हैं, अपॉन में v plus one whole cube कर देते हैं, और ये रह गया d v equal to minus d x by x. फिर से समझ लीजिए, यहाँ पे था we square, we square में माइनस वन किया मैंने, प्लस वन किया, इसको लिख दिया v plus one v minus one, और यहाँ पे plus one as it is रह गया। इसको अलग डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा, three upon v plus one whole cube d v plus integration. देखो इसको इससे डिवाइड करेंगे तो एक पावर कैंसिल हो गई, क्या रह गया, v minus one v plus one इसका होल स्क्वायर, और इस वन को अलग से डिवाइड कर देंगे तो integration one upon v plus one whole cube d v और minus d x by x बन गया। देखो ये यहाँ पे three upon v plus one का होल क्यूब है और यहाँ पर भी one upon v plus one का होल क्यूब है, तो थ्री और वन कितने हो गए, फोर। तो इसको अपन क्या लिख सकते हैं, four upon v plus one का होल क्यूब डी वी, फिर किसका साइन, प्लस का। ये वाली टर्म बच गई। इस टर्म में देखो अपने पास है v minus one upon v plus one का होल स्क्वायर। मैं इसमें प्लस वन और माइनस वन कर लूँ तो ये जो v minus one है इसको ऐसे लिख सकते हैं v plus one minus two, तो ये v माइनस वन ही बचेगा। और इसको लिख लूँ इतना इतना ऐसे, तो इसको जब मैं इससे डिवाइड करूँगा तो one upon v plus one minus two upon v plus one का होल स्क्वायर, ये टर्म बचेगी। तो इसको क्या लिख सकते हो आप, integration one upon v plus one minus two upon v plus one इसका whole square d v minus d x by x, ये हो जाएगा। ये देख लीजिए एक बार, यहाँ से फिर समझ लो, ये v माइनस वन है, मैंने इसको v plus one minus two कर दिया, इसको अलग डिवाइड कर दिया और फिर इसको अलग डिवाइड कर दिया, तो इसकी एक पावर कैंसिल हो जाएगी तो एक ही पावर बच जाएगी। अब देखिए ये आ गया आपके पास, इसको करते हैं सॉल्व। देखो इसमें one upon v plus one का होल क्यूब, तो ऐसे लिखे ना, x की power minus three plus one minus three plus one, one upon minus two v square x square, यही होगा इसका इंटीग्रेशन, क्योंकि ये पावर थ्री है तो इसका इंटीग्रेशन तो क्या हो जाएगा माइनस वन, तो फोर तो ऊपर है, टू वी प्लस वन इसका होल स्क्वायर प्लस इसका क्या बन जाएगा log v plus one, और इसका क्या रह जाएगा one upon x square minus one by x, तो प्लस हो जाएगा ये v plus वन और equal to minus log x plus c. Value रख दीजिए v की जगह पे, क्या रह जाएगा minus four upon two y by x plus one whole square log y by x plus one plus two by y by x plus one minus log x plus c, ये इसका सॉल्यूशन हो जाएगा। इस क्वेश्चन में देखो यहाँ पे प्रॉब्लम आएगी आपको, ये ये टर्म अच्छे से समझ लीजिए आप।
ये जो टर्म है तीन टर्म, ये टर्म अच्छे से समझ में आ जाएगी तो आपका क्वेश्चन है वो आराम से आसानी से हो जाएगा, क्योंकि ये इंटीग्रेशन का यहाँ पे ये ध्यान रखना we square है, इसको v minus one plus one क्यों किया, क्योंकि ये v plus one है इसलिए इसको v plus one बनाने के लिए किया मैंने। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए। इस क्वेश्चन में दे रखा है x into x minus y and y square, तो इसको अपन dy by D x में बदल सकते हैं। तो क्या लिखेंगे, d y by d x, d y by d x equal to, ये देखो उधर जाएगा तो माइनस में वाई स्क्वायर हो गया, अपॉन में क्या होगा x into x, x square और माइनस एक्स वाई, ऐसा लिख सकते हैं। होमोजीनियस है, ऊपर भी पावर टू है और नीचे भी टू में है, तो क्या लिखेंगे, let y equal to v x, और जब y equal to v x लिखेंगे तो यहाँ पे इसकी वैल्यू क्या बन के आ जाएगी आपके पास, देखो v plus x d v by d x equal to minus v square one minus v, और इस v को भी उधर ले जाइए तो ये होगा x d v by d x, minus को मैं कॉमन लिख लेता हूँ, v square one minus v plus v, क्योंकि ये v उधर ले जाएंगे तो माइनस का आएगा, माइनस को अपन ने बाहर रख दिया, तो minus v square upon one minus v LCM, ये v इससे मल्टीप्लाई होगा तो प्लस v और माइनस वी स्क्वायर, और वी स्क्वायर से वी स्क्वायर क्या हो जाएगा, कैंसिल, ये रह जाएगा वन माइनस वी अपॉन, देखो ये यहाँ पे अकेला v बचा है, ये v आ जाएगा अपॉन में, इधर रह गया dv, माइनस का साइन ये रहा और ये dx बाई x, इसको इससे डिवाइड करोगे इंटीग्रेशन log v, और ये इससे कैंसिल हो गया v minus log x plus log c, v की जगह वैल्यू रख दो, v की वैल्यू क्या है y बाई एक्स। आप चाहो तो log को क्या कर सकते हो, एलिमिनेट भी कर सकते हो, और नहीं तो आप यहाँ तक भी छोड़ोगे तो भी सही है आपका। तो ये था क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, आराम से इजीली कर सकते हो इस क्वेश्चन को। अगर log को एलिमिनेट करना चाहते हो तो इसको इधर लेके आ जाइए और ये फिर पावर में लग जाएगा आपका। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, log y by x minus log c by x equal to y by x, ये दोनों m बाई एन होंगे तो क्या रह जाएगा log y by x, ये डिवाइड होगा c बाई एक्स, तो ये x बाई सी बन जाएगा equal to y by x, x से x कैंसिल, e की power y by x equal to y by c, ये भी इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टींथ, अच्छा क्वेश्चन है। इसमें ज़्यादातर स्टूडेंट्स के क्या होता है कि इंटीग्रेशन जो है वो गलत होता है। इस क्वेश्चन में इंटीग्रेशन क्या होगा, गलत होगा। बाकी सिंपल क्वेश्चन है, देखो dy by d x equal to y cube, यहां से मैं x क्यूब कर लेता हूं, plus y square upon x cube root under y square minus x square. और ये homogeneous differential equation है, इसलिए यहाँ पे क्या लेंगे, let y equal to v x, और y equal to v x से ये क्या बनेगा, v plus x d v by d x v cube plus v square root v square minus one, यही बनेगा। अब ये जो root v square minus one बना है आपका, यहाँ पे देखो इस v को इधर ले जाऊं तो मैं इसको v d v by d x v cube minus v plus v, बस यही चीज़ समझने वाली है यहाँ पे। ये क्वेश्चन गलत कहाँ होगा कि आप इस v को इधर ले जाओगे तो ऐसे ध्यान रखना कि इसको v क्यूब के साथ में रखना है आपको, किसके साथ में रखना है, v क्यूब के। क्यों रखेंगे, क्योंकि इसमें से v आएगा कॉमन, तो देखो इसमें v कॉमन आया तो क्या रह गया यहाँ पे, v square minus one plus v square root v square minus one रह गया, हो गया ना। अब इस पूरे में से कॉमन निकालो तो देखो इधर लिखता हूं मैं, ये है x d v by d x equal to, इसमें से देखो we square और v, एक तो मैंने v कॉमन ले लिया, एक मैंने root v square minus one को कॉमन ले लिया, तो यहां से क्या बचेगा, v तो बाहर आ गया, इसको अपन लिख सकते हैं root v square minus one और root v square minus one. एक टर्म तो बाहर आ गई, एक टर्म बच गई, जो बच गई उसको यहाँ पे लिख देता हूँ वी स्क्वायर माइनस वन, और प्लस में क्या बच गया यहाँ पे, ये v बच गया, ये बाहर आ गया तो ये v हो गया।
अब ये जो टर्म बची इसका कर दो रेशनलाइज, परिमेयकरण कर दो, इसके अपोजिट साइन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो। तो देखो यहाँ पे मैं इससे अगली स्टेप लिख देता हूँ, x dv by dx equal to v root v square minus one root v square minus one plus v। इसका अपोजिट साइन क्या लेंगे, root v square minus one minus v। इसी से मैंने डिवाइड किया और इसी से मल्टीप्लाई कर दूंगा, कर दिया मल्टीप्लाई। अब ये बन गया देखो a plus b into a minus b, तो क्या होता है a plus b into a minus b, ये होगा a square minus b square. और जब अपन a square minus b square यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो ये रूट हट जाएगा, तो क्या बनेगा v root v square minus one, इसके ऊपर स्क्वायर करेंगे तो ये आएगा माइनस बी स्क्वायर, तो ये we square आ गया, अपॉन में क्या रह गया root v square minus one minus v। अब देखो ये we square से we square हो गया कैंसिल, ये माइनस वन बचा, इस माइनस वन को तो मैं यहाँ लगा देता हूँ, तो minus v root v square minus one root v square minus one minus v। देखो अगले पेज पे लिखते हैं अपन, अपने पास है x d v by d x equal to minus v root v square minus one root v square minus one minus v, यही टर्म है, एक बार चेक कर लो। देखो v root v square minus one root v square minus one minus v और इधर एज it is ये टर्म रह जाएगी। वेरिएबल सेपरेट करो तो ये वाली जो टर्म है ये कहाँ आ जाएगी, एल एच एस में ऊपर आएगी, तो ये हो गया root v square minus v, v square minus one minus v upon में क्या होगा v root v square minus one d v minus d x by x, हो गए वेरिएबल सेपरेट। ये माइनस का साइन तो ये रहा, ये वाली टर्म ये अपॉन में आ गई, ये जो डिनोमिनेटर की टर्म इधर मल्टीप्लाई में आ गई। अब देखो इस पूरे से एक बार तो इसको डिवाइड कर दो, एक बार इसको डिवाइड कर दो, जब इसको डिवाइड करेंगे तो क्या बचेगा, वन अपॉन we बचेगा, माइनस इसको डिवाइड करेंगे तो one upon root V square minus one बचे, ये हो गया d v minus d x by x. अब इसमें इंटीग्रेशन का फॉर्मूला लगा सकते हो आप, आराम से कर सकते हो। Log v minus log v plus root v square minus one minus log x plus log c, ये हो गया। यहाँ पे y इक्वल टू क्या पुट कर देंगे, we x, यानी y by x equal to v रखेंगे, तो v की जगह y by x रखेंगे तो इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। आगे कर लेते हैं अपन इसको। देखो ये v अपॉन ये हो जाएगा, तो ये तो हो जाएगा log v upon v plus root v square minus one equal to log c by x, तो ये हट जाएगा, log से log कैंसिल हो जाएगा, तो v upon v plus root v square minus one equal to c by x. V की वैल्यू y बाई एक्स है, तो y by x, y by x plus root under y square by x square minus one equal to c by x. Then y upon, ये देखो x कॉमन आके कैंसिल हो जाएगा, y plus root y minus x square, ये x इस x से कैंसिल हो जाएगा, c by x, cross multiply कर लो, ये इसका आंसर हो जाएगा। तो ये थे क्वेश्चन नंबर 15 तक। आज की क्लास में अपन इतना ही रखते हैं। इन क्वेश्चनों को, पांचों क्वेश्चंस को आप फिर से एक बार इनको सोल्व करना और इंटीग्रेशन में जहाँ पर भी आपके प्रॉब्लम आए उनको वापस देखना। और एक पार्शियल फ्रैक्शन का पार्ट है जिसको बोलते हैं आंशिक भिन्न, समाकलन करने में ये आना आपको बहुत ज़रूरी है। तो इसकी एक क्लास मैंने पूरी हर एक केस लेके एक्सप्लेन कर रखा है, तो आप उस क्लास को देख लीजिए, जिससे इंटीग्रेशन करने की प्रॉब्लम सारी आपकी हट जाएगी। क्योंकि बहुत से क्वेश्चंस हैं जहां पर पार्शियल फ्रैक्शन को यूज में लेते हैं, तो कौन से केस में कौन सा पार्शियल फ्रैक्शन करेंगे ये मैंने इस क्लास में अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है। तो आप प्लेलिस्ट में जाके देखोगे तो आपको मिल जाएगा, तो आप वहाँ से ये पार्शियल फ्रैक्शन का पार्ट देख लीजिए। आज की क्लास में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में इसके और क्वेश्चन है उनके साथ में। Thank you.